अपना विस्तार कुछ कर सके। जम्मू कश्मीर में जो पहला फेज है उसमें एक बीजेपी और एक पीडीपी के नाम की सीट है। महाराष्ट्र में जो पहला फेज है उसमें पांच बीजेपी, दो शिवसेना। Odisha में जो पहला फेज हो रहा है उसमें चारों के चारों बीजेडी के पास ये सीटें हैं। उस पर भी बीजेपी का खाता अभी उन चार सीटों पे जीरो ही रहा था। तेलंगाना का पहला फेज जिसमें टीआरएस आपको 11 के साथ दिख रहा है, बीजेपी के पास एक, एआईएमआईएम के पास एक, निर्दलीय के पास दो। तो ये वो तमाम राज्य, 18 राज्य और दो केंद्र शासित राज्य जहां पर आज चुनाव हो रहे हैं। Andhra Pradesh की 25 से की 25 सीटें आज पहले दौर में इस पर मतदान हो जाएगा। ये देखिए, ये हमारा जो ये संसद है, जो सचमुच का संसद हम लेकर आ गए हैं कि संसद के इन गलियारों तक पहुंचने का टिकट किसे मिल पाएगा, कौन जीत कर यहां तक पहुंचता है, तो हम पूरा का पूरा संसद यहां पर लेकर आ गए हैं। इससे भव्य कवरेज, इससे महा कवरेज आपको और कहां पर मिलेगा देखने के लिए। और इसमें ही हम आ, संसद के ठीक ऊपर आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से कितनी सीटें किस पार्टी के पास इस समय है। जब 2014 में चुनाव हुए थे तो कौन-कौन सी पार्टियां उन सीटों पर जीती थी जिन पर आज वोट डाले जा रहे हैं। और ये हम आपको जो की कैंडिडेट्स, जो की मुकाबले हैं, वो भी हम आपको साथ में दिखा रहे हैं। बिहार की सीटों पर किस तरीके से सुशील कुमार सिंह का अपनी किस्मत आजमाएंगे। देखिए, जीतन राम मांझी पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, लेकिन उनके सामने जेडीयू के विनय कुमार गया की सीट से चुनाव लड़ने वाले हैं। तो बिहार की चारों सीटों की ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं और इसी तरीके से क्षेत्रवार हम आपको हर राज्य के हिसाब से दिखा रहे हैं कि कौन सी वो सीटें हैं। देखिए, चिराग पासवान एलजेपी की तरफ से चुनाव लड़ रहे हैं भूदेव चौधरी के आ, सामने। क्या यहां पर तस्वीर निकलकर, हर हर एक सीट की अपनी एक अलग कहानी। बहुत तेजी से अभी आंकड़े यहां पर निकल रहे हैं, लेकिन हम आपसे आपको वो सारी चीजें बताएंगे। अभी हम आपको जम्मू कश्मीर भी लिए चलते हैं, क्योंकि कश्मीर में राजनीति के साथ साथ वो संवेदनशील परिस्थितियां भी रहती हैं जिनका सामना सुरक्षा बलों को भी करना है और उन मतदाताओं को भी करना है जो कि चुनाव में वोट डालने के लिए आते हैं। अशरफ वानी जुड़ चुके हैं हमारे साथ श्रीनगर से। अशरफ, बाकी इलाकों में, देश के बाकी इलाकों में हम लंबी कतारें देख रहे हैं वोटिंग के लिए, कश्मीर में क्या आलम है तब जब रेड अलर्ट भी जारी किया गया है?
श्वेता, अगर आप देखेंगे तो ये चौंकाने वाली तस्वीरें कश्मीर से सामने आ रही हैं। किस अंदाज से ये उम्मीद भी नहीं जताई जा रही थी, न उम्मीदवारों की तरफ से न सरकार की तरफ से, कि इतनी बड़ी तादाद में लोग जो हैं इन Lok Sabha चुनावों के मतदान के लिए घरों से बाहर निकलेंगे। हम इस वक्त बांडीपोरा ज़िले के एक इलाके में हैं, नाइद का ये इलाका है और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सुबह छः बजे से ही लोग इसी तरह लंबी कतारों में अपने मतदान के इंतज़ार के लिए आए थे। सात बजे से मतदान शुरू हुआ है और ये लोग जो हैं अभी भी अपनी बारियों का इंतज़ार कर रहे हैं। मैं अपने कैमरामैन को दिखा बताऊंगा कि वो आपको पूरा ये सिलसिला दिखाए कि कितनी बड़ी कतार है। सैकड़ों की तादाद में लोग जो हैं मतदान के लिए घरों से बाहर निकले हैं। ये जो बारामूला लोकसभा क्षेत्र है काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है क्योंकि पूरा ये लोकसभा क्षेत्र नियंत्रण रेखा से सटा है। जितनी भी कश्मीर में नियंत्रण रेखा है, चाहे बांडीपोरा ज़िले में हो, चाहे बारामूला ज़िले में हो, चाहे कुपवाड़ा ज़िले हो, तीनों ज़िले जो हैं इसी लोकसभा क्षेत्र में आते हैं। तेरह लाख के करीब मतदाता हैं और उनमें जो है नौ उम्मीदवारों के बीच में मुकाबला है, जिसमें national conference, Congress, BJP, people's conference जो कि सज्जाद लोन की पार्टी है और इंजीनियर रशीद जो कि एक निर्दलीय विधायक थे, एआईपी आम आदमी पार्टी, पार्टी उनकी पार्टी है, वो भी यहाँ से लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं। तो इसीलिए इतने उम्मीदवारों के बीच में ये जो मुकाबला है वो देखा जा रहा है। हम बात करना चाहेंगे कुछ यहाँ पर मतदाताओं के साथ, आखिर वो किस बात को लेकर, जबकि बाइकाट की कॉल भी दी गई थी अलगाववादी संगठनों की तरफ से, लेकिन उसके बावजूद।
अश, अश, अशरफ थोड़ी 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 देर में उनसे बातचीत मैं चाहूंगी करूंगी, लेकिन ये बहुत बहुत उत्साह बढ़ाने वाली तस्वीरें हैं, बहुत उत्साह बढ़ाने वाली तस्वीरें जो कश्मीर से आ रही हैं। हम ब्रेक के बाद लौटेंगे तो हम चाहेंगे कि अशरफ उन लोगों से बात भी करें, क्योंकि आ, हमारे साथ सुजीत झा और संजय शर्मा भी जुड़े हैं, लेकिन हम कश्मीर की तरफ वापस रुख करेंगे इस छोटे।